दोस्तों कई बार हमारे साथ ये प्रॉब्लम आती है कि जो हमारे पीएफ का जो हमारा यूएन नंबर का password होता है वो password हमको पता नहीं होता है। तो ऐसे में आज के इस वीडियो में मैं आपको वो password को कैसे जो है क्रिएट कर सकते हैं, फिर से अपना password नया बना सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ जो है बताने वाला हूँ। सो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये जो प्रोसेस है यूएन नंबर का क्या password होगा, ये जो प्रोसेस है पता करने का, ये दोनों चीज़ पे कर सकते हैं। मतलब कि आप अपने सिस्टम पे भी और साथ ही साथ आप अपने फ़ोन पे भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। जो व्यक्ति अपने फ़ोन पे कर रहे हैं, क्रोम ब्राउज़र को ऑन करने के बाद ट्रिपल डॉट पे क्लिक करके उसे डेस्कटॉप मोड कर लीजिए। उसके बाद सेम प्रोसेस जो है आप हमारे साथ मिलके करेंगे। तो यहाँ से जो है चलिए हम गूगल क्रोम को ओपन कर लेते हैं। यहाँ से सबसे पहले जो है हमारा जो पीएफ का ऑफिशियल साइट है उस पर हम चलेंगे। तो उस पर जाने के लिए यहाँ पे हमको सर्च करना पड़ेगा ई पी एफ। तो यहाँ से चलिए हम ई पी एफ या आप इसमें ओ भी लगा सकते हैं लास्ट में। तो हम यहाँ पे E P F O search करते हैं। सबसे पहला नंबर का हमको लिंक आएगा, देखिए W W dot E P F India dot gov dot in. तो आपको इस वाले पे क्लिक करना, आपको वैसे भी पता होगा सबसे पहले कि ये जो है साइट हमारा ऑफिशियल साइट है। चलिए जब तक ये साइट ओपन होते हैं तब तक आप लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन है कि अगर आप अपने पीएफ रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं या आप अपने पीएफ में रुपया जो है निकलवाना चाहते हैं या केवाईसी करवाना चाहते हैं, किसी भी तरह का आपको काम करवाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है एक मोबाइल नंबर मिल जाएगा। वहां पे आप जो है डायरेक्ट कॉल करके हमसे जुड़ सकते हैं और अपना काम करवा सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम आता है पीएफ रिगार्डिंग तो वो भी जो है आप नीचे दिए गए नंबर पे जो है कॉल करके पूछ सकते हैं। तो चलिए जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। सबसे पहला हमारा ये जो ऑप्शन आ रहा है इसे सबसे पहले हम नोटिस को जो है कैंसिल करेंगे। कट का जो ऑप्शन है इस पर आप सिंपली क्लिक कीजिए। दो नोटिस आएगा, फिलहाल एक कोविड का चल रहा है और एक ये है, तो इस दोनों को जो है हम यहाँ पे कट आउट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको कई सारे ऑप्शन टूल्स यहाँ पे मिलेगा। तो ये यहाँ पे एक टूल्स से आपको मिलेगा केवाईसी अपडेट। तो आपको केवाईसी वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो एक न्यू टैब ओपन होगा। जो हमारा पीएफ का ऑफिशियल साइट है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्ट जो है आप साइट पे आ सकते हैं। उसके बाद केवाईसी पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे हमारा जो है यूएन नंबर और password मांगा जाता है। Then captcha डाल के हम साइन इन कर हम अपने मेंबर आईडी को ओपन कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे हमको password पता नहीं है तो इसके लिए आपको फॉरगेट करना होगा। और जब आप password forget करते हैं वहाँ से छः घंटे के बाद जो है आप अपने पासबुक को ओपन कर सकते हैं। आप चेक कर सकते हैं कि उसमें कितना रुपया है और उसका कितना परसेंटेज जो है आप निकाल सकते हैं। वो सारा कुछ जो है आप छः घंटे बाद जो है कर सकते हैं। तो ये आप एक बार सुनिश्चित कर लें कि password जब आपका फॉरगेट होगा, नया password बनेगा, वहाँ से छः घंटे बाद ही जो है आपका पासबुक ओपन होगा।
सो चलिए हम यहाँ से जो है फॉरगेट password का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर हम क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद हमें इस तरह का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें जो है इंटर यूएनए जो दिख रहा है इस पर हमें अपना यूएनए नंबर डालना होगा। ये यूएनए नंबर जो है आपको सैलरी स्लिप पे भी मिल जाएगा। अगर आपको सैलरी स्लिप पे नहीं मिल रहा है तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाया है कि कैसे जो है आप अपना यूएनए नंबर फाइंड कर सकते हैं। आप प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, वहां से जो है आप चेक कर सकते हैं। तो वो यूएनए नंबर आपको यहाँ पे डालना है और इसके बाद जो है यहाँ पे कैप्चा फिल करके सबमिट पे क्लिक करना है। चलिए हम इस दोनों इन्फॉर्मेशन को सबसे पहले फिल करते हैं और उसके बाद जो है यहाँ से हम सबमिट पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों जैसे ही यहाँ पे आप अपना दोनों इन्फॉर्मेशन को फिल करते हैं तो देखिए यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको बता दिया जाता है। तो इस नंबर पे जो है एक ओ टी पी जाएगा। अगर ये नंबर आपके पास है तो आप जो है येस पे क्लिक करेंगे। ये नंबर आपके पास होने चाहिए क्योंकि इस पर एक ओ टी पी जाएगा। तो चलिए मेरे पास ये नंबर है, हम नेक्स्ट जो है येस पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे येस पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे जो है एक चार अंक का ओ टी पी जाएगा। एक चीज़ इसमें ध्यान देना है कि आपके पास जो ओ टी पी जाएगा उसमें दो ओ टी पी रहता है। एक तो ओ टी पी password रहता है, उससे पहले जो ओ टी पी है वो डाल के यहाँ पे आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपको न्यू पासवर्ड यहाँ पे अपना जनरेट करना है और उसके बाद जो है जो आप न्यू पासवर्ड डाल रहे हैं वही पासवर्ड कंफर्म वाले में क्लिक करना है, मतलब फिल करना है। दोनों जब फिल कर लेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का। तो यहाँ पे जो है आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा आप जो है वेट करेंगे, जो आपका पासवर्ड है वो क्रिएट हो जाएगा सक्सेसफुली, यहाँ पे जो है बन जाएगा। लेकिन इस पासवर्ड को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए चलिए मैं आपको कुछ टिप्स देता हूँ जो कि आपके लिए ज़रूरी है। फिलहाल देखिए हमने इन्फॉर्मेशन डाला तो हमारा जो पासवर्ड है वो सक्सेसफुली चेंज हो गया है। अब छः घंटे बाद जो है हम अपने आईडी और अपने पासवर्ड के मदद से, मतलब यूएनए नंबर और पासवर्ड डाल के जो हमने फ़िलहाल अभी बनाया है वो डाल के साइन इन कर सकते। तो चलिए यहाँ से जो है आप अपने पासवर्ड को जो है बना सकते हैं। लेकिन पासवर्ड जो आप बना रहे हो उसमें एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि पासवर्ड जो है हमेशा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाने के लिए आपको एक स्पेशल कैरेक्टर यूज करना है, जैसे hashtag, at the rate, dot या किसी भी तरह का एक स्पेशल कैरेक्टर, साथ ही एक कैपिटल लेटर और साथ ही स्मॉल लेटर और एक कोई जो है नंबर, और मिनिमम जो है आठ कैरेक्टर का आपका पासवर्ड होना चाहिए। जैसे मेरा नाम विवेक है तो हम बना लेते हैं कैपिटल वी, बाकी स्मॉल में V I V K, at the rate हम लगा लेते हैं वन टू थ्री। इस तरह का जो पासवर्ड है वो आसानी से बन भी जाता है और हमारे लिए सही होता है। ये ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग माना जाता है। तो आप इसी तरह का जो है पासवर्ड क्रिएट कीजिएगा। तो इस तरीके से जो है आप अपने पासवर्ड को यहाँ पे क्रिएट करेंगे। आफ्टर छः घंटे बाद आप अपने पासबुक को जो है ओपन कर सकते हैं। और बाकी आपको जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप हमसे जुड़ सकते हैं, या आपको पीएफ रिगार्डिंग कोई काम है, आपको पीएफ निकलवाने, के वाई सी करवाने, अपडेट कराने, कोई भी चीज़, तो आप जो है हमसे जुड़ सकते हैं। नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
चलिए बाकी और भी वीडियो के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं। तब तक के लिए मुझे दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।